अगर आप इस वीडियो के बाद देम से मेरे चैनल से पहले बार जोड़ा है तो चैनल को जोरो सब्सक्राइब के लिजगा बेल आकन को भी दबा दीजिए ताकि नए वीडियो के नोटिपिकरस आपको हमेशा मिलती रहे मैं आपके लिए डेली बिसेस में प्री मार्केट के विडियो से अपलोड करता हूँ हम यह प्लाइनिंग करते हैं कि अगले दिन निफ्टी बैंक निफ्टी में किस तरीके से काम करना है कहां पर भाई कहां पर सेल करना है और हम किस तरीके से व्यू बना के रख सकते हैं तो स्क्रम में हम देख लेते हैं कि आके किस तरीके से काम होगा that is Monday 100 मोहर के दिन और 2nd September मतलब की नया महीना होगा तो हम उसमें काम करेंगे किस तरीके से देखते हैं फिलाल इसके पहले हमने जो प्लाइनिंग करी थी मतलब Friday के दिन हमारा कोई ट्रेड नहीं बना था और इसलिए मैंने आपको मेरे टेलिग्राम चनल पर अपडेट भी कोई नहीं दी विगॉस ये मार्केट था अब इस मार्केट में मैं आपको क्या अपडेट दू अगर मैं कोई अपडेट दे भी दू तो आप volatility को handle नहीं कर पाओगे loss होगा तो बैटर है कि इस दिन trading ना करें वो ज़्यादा अच्छा होगा तो जिस दिन मार्केट समझ में नहीं आता हूँ दिन सांती से बैठे रहो हर दिन trade करना ऐसा जरूरी नहीं होता तो चलिए हम देख लेता है कि आगे किस तरीके से काम हो सकता है क्या price section बना है, क्या data बना है और आप मेरे telegram channel को भी join कर ले इसके link इसी वीडियो के comment box में है description box में भी है और आप अगर link ना काम करें तो simply telegram पर जाकर के stocky invest search करिए बट याद रिखे कि यहाँ पे 3200 something subscriber है आप इसी को join करिएगा बाकी सब जहें वो fake channel है चलिए, अब हम सुरू करते हैं data सबसे पहले देखते हैं because मेरा data का format आप सबको मालूम है सबसे पहले अगर हम देखें यहाँ पे तो जो put y है nifty में वो ज़्यादा है और call y कम है तो इसका मतलब जो आपका data है वो bullish है अगर हम intraday में देखें मतलब कि Friday के दिन जो काम काज हुआ उस दिन कैसे position बने तो वहाँ पे भी bullish position बनाई गई तो इसका मतलब है कि जो data है वो bullish है दोनों side तो हम यहाँ पे bullish view बनाके चलेंगे हमारा जो understanding होगा वो bullish का रहेगा support अगर हम देखें तो हमारे पास support यह strong support निकल के आ रहा है और यह strong resistance निकल के आ रहा है यहाँ पे call होई जाता है और यहाँ पे put होई जाता है और जहाँ पे put होई जाता है वहाँ पे हम support और जहाँ पे call वाई जादा होता है वहाँ पे हम resistance लेते हैं तो यह strike निकले का रहे 25,200 की जो की support का काम करेगी और 25,500 का resistance का काम करेगा तो यह हमारे लिए support और resistance हो गया इसका क्या मतलब होता है यहाँ पे आने पे हम एक बार Y चेक करते हैं अगर put Y घटा है तो नहीं buy करते हैं लेकिन अगर put Y इंक्रीज हुआ है तो हम buy करते हैं reversal के signal को देख करके और अगर resistance के पास गया तो हम call Y को चेक करते हैं अगर call Y इंक्रीज हुआ है तो हम short करते हैं selling के signal को देख करके यह rule मैंने आपको बता दिया अब हम देखते हैं कि किस तरीके से काम हो सकता है, हमार पास क्या निकल क्या रहा है, पहली बात तो market ने all time high बनाया, और all time high की closing होई, इसके लिए आपको congratulations, समस्या यह है कि आपका market तो उपर जा रहा है, लेकिन आपके portfolio उपर नहीं जा रहे हैं, तो उसके उपर एक detailed video आएग तो यह देखिए, फिलाल यह जो area है, यह area of resistance का का काम करेगा, अगर इसके उपर निकलेगा, तो ही हम buy का सोच सकते हैं, और यह जो हमारा है, यह level, इसके नीचे निकलेगा, तो हम silka सोच सकते हैं, हलका full का, लेकिन इसके बाद फिर हमें buying करने पड़ेगे, बगर यहाँ प समझ के चलिए, अब इसको हम कैसे trade करेंग, इसको समय लेते हैं, सबसे पहले, यह हमारे पास एक level है, अगर flight open हो करके, इसके उपर जाती है, यानि कि 25,263, इसके उपर अगर जाता है, और flight open होने के बाद अगर उपर जाता है, तो इसके उपर निकलने देना, एक candle green यहाँ पे close होने देना, और जब green candle close हो जागी, तो उसके बाद हलका से नीचे आने देना, और फिर जैसे ही breakout होगा, आप उसको buy करेना, यह swing low आपका stop loss हो जाएगा, target आपका हो जागा 25,300, 350 और 400 का आप target लेके चल सकते हो, यह पहला plan हो गया, हम इस breakout पे buy करेंगे, हम buy the dip भी करें तो buy the dip कहाँ पे करेंगे, buy the dip करेंगे यहाँ पे, हमारे पास अगर flat open होगर के nifty यहाँ पे आती है, जो कि निकल क्या रहा है, 25,207 है, तो 210 पकल लो, और 199 है तो 5,200 पकल लो, so 25,210 से लेकर के 200 तक इस area में आने पे हम buying करेंगे, हमारा जो stop loss हो जाएगा, वो थोड़ा सा नीचे हो जाएगा, जो कि है 25,170 का हमारा stop loss हो जाएगा, हमारा target हो जाएगा 25,200 and 280 के असपास के निकल के आएगा, so यहाँ पे flat open हो करके अगर नीचे आता है, यहाँ पे आता है, तो हम buying करेंगे, stop loss हमारे पास यह रहा, और target हमारे पास यह रहा, अब कुछ लोगों को य इसमें क्या करना है, तो जब यहाँ पे आए तो आप 25,200 का call option purchase कर सकते हो, अगर ITM जाना है तो 100 का purchase कर सकते हो, इस तरह से, क्योंकि यहाँ से bullish होगा, और यहाँ पे अगर इसके open निकल गया, तो हम breakout पे buy करेंगे, तो वहाँ पे भी आप 25,200 या 600, 200 या 300 का call buy कर सकते हो, त तो इस तरह से आप जोई की plan किया करो, अब यहाँ पे selling के signal नहीं मिल पा रहे है, तो sell में आपको नहीं बताऊंगा, sell अगर करना भी होगा, तो एक logic बता जेता हूँ, price section का, तब करेंगे, दवाश नहीं करेंगे, जैसे, अगर market gap up open हो गया, चुकि data bullish है, तो हो सकता है, gap up slightly, slightly moderate आया है, इसके वज़ा से, तो मुझे निरता कि ऐसा कोई उमीद होगा, तो अगर ओपर gap up खुलता है, okay, gap up खुलता है, data के नाम पे gap up खुल गया, अब इसको logic को समझो, data के नाम पे gap up खुल दिया, लेकिन जो GDP का data आया, उसके नाम पे तोड़ देंगे, तो उस case में आप क्या करोगा, अगर ओपर gap up खुला, और कोई double top का formation बना, तो आप यहाँ पे short कर सकते हो, तो stop loss ओपर का swing high का target आप का नीचे आप ले सकते हो, लगबल लगबल 25,250 का, तो यह एक planning निकल के आ रही है, कि data जो अभी बना हुआ है, उसके नाम पे gap up करेंगे, और जो आप GTP का data उसके नाम पे बेच देंगे, तो यह ऐसा हो सकता है, volatility आ सकती है, तो आप इसको plan करके चलो, अगर ऐसा होगा, तो काम करेंगे, नहीं होगा, तो नहीं करेंगे, इसमें हमने कोई दिकत नहीं है, अब अगर हम bank nifty के data की बात कर लें, तो bank nifty को समझ लेते हैं, तो bank nifty में call होई ज्यादा है, तो यहाँ पे bearishness है, और put होई यहाँ पे intraday में change हुआ है, मतलब intraday में put होई ज्यादा बड़ा, इसका मतलब जो Friday के दिन काम काज हुआ, उसमें bullish data बना है, और overall जो data है, वो bearish है, तो इसको कैसे समझते हैं, इसको हम bullish to sideways समझते हैं, क्या स तो हम अगर bank nifty के chart को देखें, so bank nifty के chart है, उसमें कुछ clear समझ में आ रहा है, वहाँ पे कोई ऐसा दिकत नहीं है, volatility है, no doubt, volatility है, लेकिन, अच्छा एक चीज में बताओ, यहाँ पे मैंने call option short किया था, otm का, यह ओपर गया था, और फिर मैंने एक put short किया, तो इन सब को मिला करके, अगर यह ओपर गया था, फिर भी मुझे profit हो रहा था, तो मुझे नहीं पता कि यह क्या है, इसके पीछा का logic, यह क्यों हो, चलिए, जो होगा, देखेंगे, तो simply, यहाँ पे मुझे लगा, मतलब यह जो selling था, मतलब जो bearish plan था, उसमें काफी अच्छा, मतलब basically decay दिय तो decay हुआ, last में यहाँ पे जो spy किया न, इसमें काफी लोगों का hit हुआ हो, बट मैं पहले ही निकल गया था, तो basically मैंने profit book कर लिया था, because मैं जब भी ऐसे रहता है, तो मैं last में उमीद नहीं करता, मुझे भरोसा नहीं होता, कि कि किसी भी side moment आ जाएगा, तो पता चला, ज चैनल में चल रही है उपर, तो overall bullishness है ही, लेकिन इस area में आने पर थोड़ा सा selling pressure यहाँ पर देखने को मिला है, so further यह selling pressure देखने को मिलेगा, और यहाँ पर एक support का मिल सकता है, so 51,100 और 51,000 का एक support अच्छा का सा बन सकता है, और थोड़ा सा उपर resistance देखने को मिल सकता है, 51, 51,400 के आसपास से, okay, तो अब हम इसमें plan कर लेते हैं कि कहाँ पर buying, कहाँ पर sell कर सकते हैं, इसकी understanding को देख लेते हैं, हम sell अगर करेंगे, तो यहाँ पर करेंगे, लगता है, office में कोई मच्छर आ गया है, और वो काट रहा है मुझे, okay, चलिए देखते हैं, so simply, यहाँ पर हमारे पास जो bank nifty है, वो उपर है, अगर 51,430, 430 से लेकर के 453, या 50 ले लो, 430 से 450 के level पे अगर दिख जाएगी, कोई भी selling का signal भी लेगा, याद रखना, selling के signal पे करना है, selling का signal क्या होता है, कोई आपको hammer candle बन जाएगी, जिसका वी copper के side बड़ा होगा, या फिर berry single thing बन जाएगी, तो आपको short करना है, stop loss जो आपका होगा 466 है, तो 465 ले लीजिए, target 51300 का, और अगर नीचे जाए, तो आप 280 का भी ले सकते हो, बट्या आपको यहाँ पे एक बार profit book करना पड़ेगा, यह इसलिए बता रहा हूँ, क्योंकि data थोड़ा सा overall negative है, लेकिन overall जो system बनेगा, bullish to sideways का ही बनेगा, signal मिल गया, तो काम कर लेंगे, 100-500 point मिल भी सकता है, इस वज़ा से, अब अगर हम buying की बात करें, तो देखो, buying के लिए क्या करना है, पहली बात तो अगर इस दोनों levels को understand करें, पिछले दिन का यह वाला rejection, इसके बाद gap up, और फिर आज का यह rejection, तो यह area जो है न, यह पूरा support का का काम करेगा, विकॉस यहाँ पे, इस area में interchange हुआ ह है, मतलब जो position सा interchange हुई है, तो यह area एक support का काम कर सकता है, तो हम simply buying कहाँ पे करेंगे, इसको understand कर लेते हैं, हम buying करेंगे, थोड़ा सा logic wise है, इसमें आप थोड़ा सा understand करना, stop loss जो होगा, वो होगा, bank nifty में हम buy करेंगे, 51,210 है, तो 220 ले लो, 220, okay, 51,220 से लेकर के, 196 है, तो 195 तक ले लीजिए, 51,195 यहाँ पे आने पे हम buying करेंगे, stop loss जो होगा, 170 का होगा, 174 है, तो 170 ले लीजिए, 170, 51,170 का stop loss होगा, target हमारा होगा, 280 का, and 350 का हमारा target हो जाएगा, यह understand करके चलिए, तो फिलाल, यहाँ से sell करना है, यहाँ से buy करना है, अब इसमें एक चीज़ यह हो सकती है, कि यह निफ्टी bank, हलका सा flight open करें, और इसको तोड़ ताड़ करके आगे निकल जाए, मुझे निल तक ऐसा होगा, बट अगर ऐसा होगा, तो हम sell करने का plan करेंगे, ओपर से buying कर नह मैं आज की वीडियो में थोड़ा सा, basically, disturbed रहा, but that is okay, आप लोगों को यह समझ में आ जाना चाहिए, और अगर कोई doubt और confusion नो, तो मुझे इस number पर call करके पूछ सकते है, एक छोटी सी और update है, आप अगर इसको लेना चाहे तो, हर महिने, basically, मैं आप लोगों को बताता रहता ह कि मेरी classes चलती है, और 2-2 महिने, 3-3 महिने पर classes चलती है, फिलाल जो 2024 की last batch है, वो आपकी सूरू होने वाली है, 20 November से, so 20 November से आप यह batch जोईन कर सकते हैं, अभी जो fees है, वो 5000 ही मात रहे, लेकिन next year से हो सकता है, कि fees में कुछ increase करू, तो अगर आपको मुझे सीखना है, तो आ मैं यह details send कर दूँगा, या फिर आप यह video मेने जो बनाय हुआ है, आप देख सकते होंपेज पर आएंगे, तो होंपेज पर यह video आप देखेगा, इसमें date की चीज को छोड़ करके, date वाले part को छोड़ करके, बाकि सब चीजे सेम है, पूरे benefit सेम है, पूरे topic सेम है, तो best batch है 2024 की, तो आप इसको जरूर जोइन करिए, क्योंकि अगले year से batches अलग-अलग तरीके से चलेंगी, और fees भी थोड़ी सी बढ़ जाएगी, अभी सिर्फ 5000 में सिका रहा हूं, बहुत कुछ सिखाता हूं, तो आपको यह सब चीजे समझने चाहिए, फिलाल इस video में भी के इतना ही, thank you, I am missing you, all the best.